इंटरनेट के स्यूग में लोग असलियत को पहचानना भूल गए हैं और उनके लिए सोशल मीडिया के लाइक्स और कमेंट सी उनके लाइफ का एक इंपोर्टेंट हिस्सा बन चुके हैं और इसे पाने के लिए लोग किस हद तक जा सकते हैं ये आपको आज की समरी कहानी में पता चलेगा मोवी के शुरूआत में एक अंदेरे घर में एक उरत को टेबल पर बांद कर रखा गया था और हेमर लेकर एक मास्क पेने आदमी उसके पास में आता है और उसे बेरेमी से माड डालता है लेकिन वहाँ पे एको रादमी था जो कि दिवार के होल से ये सब कुछ देख रहा था अब अगले दिन दूसरे टाउन में एलिसा नाम की एक लड़की दिखाए देती है और एलिसा को बार-बार बहुत जदा उल्टिया हो रही थी उसकी माँ उसे फोन पर होस्पिटल जाने के साला देती है और एलिसा अपनी माँ को ठेंकी बूलकर फोन कार देती है कुछ समय बीटता है और वहाँ पर फेबरीजियो, सूफिया, मार्क और रिकार्डो आते है एलिसा उनकी गाड़ी में बेठ जाती है और हो सब अपनी अपनी मंजिल पर जाने वाले थे रिकार्डो डॉक्टर था जो की अपनी एक पेशेंट को देखने जाने वाला था और मार्क और सोफिया यहाँ पर कपल थे और फेबरीजियो उनका ट्राइवर था जल्दी एलिसा उनकी दोस्त बन जाती है और वे लोग एक सुनसन रास्ते में आगे बढ़ रहे थे एलिसा रास्ते के बोट्स पर एक अजीब सा काला निशान देखती है पर बाकी इस बात पर गोड़ नहीं करते है और रास्ते में एलिसा को फिर से उल्टिया शुरू होने लग गए थी इसलिए कार रोक कर एलिसा बार चली जाती है फिर नश्या में होने के बावजूद मार्ग गाड़े चलाता है और रात को गाड़े चलाते टाइम मार्ग को बहुत निंद आ रही थी वो म्यूजिक चला कर किसी तरह अपने निंद को काबू किये वा था और फेबरी जो भी उसका साथ में डिंग करके उससे बात कर रहा था तबी रोड के बीच में अचानक उनको एक गोट दिखाए देती है और गोट को बचाने के चक्कर में मार्ग का गाड़ी को रोड के दूसरे तरफ गुमा देता है और उनके गाड़ी का एक्सिडेंट हो जाता है सुबह एलिसा मार्ग को बहुत ही बुरी जखमी हलत में पाती है और मदद के लिए एम्बुलेंस को कॉल लगाती है पर उस जगर पर नेटवर्क नहीं था रिकार्डो एलिसा को रोड से मदद लाने को गहता है पर वे लोग तो रोड के पास थे भी नहीं सब लोग शौकड होकर गाड़ी के बाहर देखने आते हैं और उनकी गाड़ी एक खुले मेदान में थी और पासी में एक घर भी था सबी उस घर में मदद बागने जाते हैं और सोफिया उस घर में आवज भी लगाती है लेकिन कोई भी घर के बाहर नहीं आता है और तब सब लग फिर से गाड़ी में चले आते हैं मार्क इस बात से पैनिक कर रहा था कि सबी रास्ता भटक चुके हैं और फेबरीजियो और रिकार्डो जंगल की तरफ रास्ता ढूणने जाते हैं रास्ता में फेबरीजियो रिकार्डो से उसकी लाइफ के बार में पूछता है लेकिन रिकार्डो उसे कोई जवाब नहीं देता है तबी उनको एक अजीब से चीज नजर आती है और जंगल के बीच में कुछ डेट बोडिस को अजीब तरी के सलटकाया गया था उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि वो जग बलेक मेजिक के लिए यूस की गई हो और ये सब देखकर वे वहाँ से चले जाते हैं इदर एलिसा उसी घर में फिर सो गुशती है और घर के अंदर अजीब अजीब चीज़ा रखी हुई थी और उसे कुछ आवज़े भी सुनाई दिती है एक जगे पर बहुत सारे कैंडल्स और कुछ पेंटिंग्स के सामने जला कर रखा गया था बाकि सब भी घर के अंदर आकर ये सब देख लेते हैं और सब भी लोग डिसाइट करते हैं कि मार्क को इस घर के पास मिलाकर वे लोग रात यहीं पर गुजारेंगे रात को फेबरीजियो जब बार जाता है उसे कुछ मास्क पेहने वे लोग उसी की तरफ देखते हैं नजर आते हैं और इधा रिकार्डो को घर के तरफ से अज़िब अज़िब आवज़ सुनाई देती है सोफिया और एलिसा भी घर के अंदर देखने के लिए चला जाते हैं फेबरीजियो रिकार्डो को आकर उन मास्क में इनके बारे में बताता है और दोनों फिर से उसी घर के अंदर जाते हैं घर के एटिक में सबी को एक बच्ची नज़र आती है और उसे समय वहाँ पर एक तेज आवाज भी गुझती है वे खिड़के से देखते हैं तो कुछ काले कपला पेने लोग उस घर के सामने खड़ हुए थे वही लोग मारक को काल से निकाल कर घर के अंदर ले आते हैं और उसको एक टेबल पर बान देते हैं तब एक आदमी मारक को हेमर से पीट पीट कर माँ डालता है और उसकी चमले भी उखाड़ कर खुदी पहन लेता है और वही तेस आवाज फिर से गुंजने लगती है और सभी वहाँ से मारक की डेट बाडी को लेकर चला जाते हैं सभी लोग एटिक से ये सब कुछ देख रहे थे और मारक की दर्दनाक मुत देखकर सभी शौक डो गयते हैं अगली सुबे उस बच्चे को लेकर सभी जंगल के तरफ रास्ता ढूंडने जाते हैं और एक जगे पर उनका बहुत सारे अबेंडन्ट कार्ज दिखाए देती है मतलब कि उनसे भी पहले यहाँ पर बहुत सारे लोग यहाँ पर आकर फस चुके हैं और इन सब की वज़े से रिकार्डो और सुफ्या के बीच में जगला हो रहा था इस तरफ एलिसा उसी बच्ची चियारा के साथ में बात करना जाती है और चियारा की जीब उन लोगों न काड़ दी थी तो चियारा लिखकर अपने बारे में एलिसा को बताती है फिर उसी समय वहाँ पर वही तेज आवाजे फिर से उनको सुनाई देती है और सभी फिर से उसी घर के अंदर जाते हैं रात को भी सभी ड्रिंक करके एक दूसरे की लाइफ में बाते कर रहे थे सभी कुछ देर के लिए ही सही लेकिन अपना टेंचन भूल जाते हैं और वहें पर सोच जाते हैं और सोफिया यहाँ पर मार्क को बहुत मिस कर रही थी अब आदे रात को फिर से वही तेज आवाजे सुनाई देती है और एलिसा उठकर भार देखने जाती है और जो वह देखती है उसे देखकर वह बहुत ही शौक्ड हो गई थी उनियस जब मास्क पेने लोगों ने सोफिया और रिकार्डो को एक पोल से बांद कर रखा वा था और फेबरीजो एलिसा को घर के अंदर ले आता है वह सभी लोग एक रिच्वल करने लगते हैं और रिकार्डो और सोफिया को बड़ी बहरेमी से मारने काटने लगते हैं घर के अंदर से एलिसा यह सब कुछ देख रही थी पर वह कुछ नहीं कह पाती है और यहां पर हम समझ पाते हैं कि उन सब को इस जगह पर लाने वाला और कोई नहीं बलकि फेबरीजो ही है फेबरीजो एलिसा को हग करता है और तबी एलिसा सुन पाती है कि फेबरीजो के एयरफोन पर कोई यह कह रहा है कि एलिसा को लिविंग रूम में लेकर आओ एलिसा भी यही बात सुन लेती है और फेबरीजों से पूछती है कि उसके साथ ये कौन बाते कर रहा है पकड़ जाने पर फेबरीजों गुस्सा हो जाता है और कहता है कि एलिसा इस तरह सब कुछ बिगाड़ देगी और उसी समय कोई आकर एलिसा को घर के बाहर ले जाता है अब अगली सुबह एलिसा को एक डाइनिंग टेबल पर बिठाय जाता है जहां पर बहुत सारे लोग पहले से ही बिठा हुए थे और सभी वहाँ पर ना खाने लगते हैं ये सब देखकर एलिसा रो रही थी और एक आदमी एलिसा को कमफट करता है और फिर वो आदमी एक कार में बेटकर वहाँ से निकल जाता है कुछ टाइम बाद एलिसा को एक रूम में लाकर रखतेते हैं और वहाँ पर CCTV केमरा की फूटेजस चल रही थी ये CCTV उस घर में हर तरफ लगे वे थे और उसी समय फेबरीजो एलिसा को वीडियो कॉल करता है और हमें पता लगता है कि फेबरीजो इतने टाइम से एक डार्क वेब के लिए मुवी बना रहा है और इस मुवी के चलते उसने बहुत लोगों को बिना वजे बेरेमी से मार दिया है क्योंकि ये सब कुछ उसके वीवर्स के एक डिमांड थी एलिसा सब कुछ जानकर हस्ती भी है और रोती भी है और इन सब के चलते उसके सारे दोस्त मारे गए थे कॉल कट हो जाने के बाद में एलिसा अपने हाथ को किसी तरह आज़त करती है एलिसा के हाथों को उन लोगों ने उसी चेर पर ठोक दिया था और फिव वो उस घर से भार आती है अब एक वेन में एलिसा चियारा और फेबरिजो को बात करते सुनती है और असल में चियारा की जी भीबी सही सलामत थी वो भी इन लोगों के साथ में मिली हुई है और यह सब दिखकर गुस्टे में एलिसा चियारा को गोली मार देती है फेबरिजो अपनी जान बचाने के लिए भागता है लेकिन एलिसा उसे भी गोली मार देती है और केमरा को आफ कर देती है एलिसा जंगल में चलने लगती है और तबी उसे एक बच्चा नजर आता है और उस बच्चे का पीछा करके एक बीच तक आ जाती है जहांपर सभी लोग एलिसा का वीडियो निकालने लगते है फिर एलिसा समंदर के अंदर चली जाती है और वहाँ का कोई भी आदमी उसे नहीं रोकता है इन सारी चीजों को बहुत सारे लोग अपने कंप्यूटर पर डार्क वेब की जरीय देख रहे थे और फेब्रीजो की इस मूवी का नाम था ब्लड फिलिक्स और यह मूवी यह पर एंड हो जाती है दोस्तों फेब्रीजो और बाकी सब लोग डार्क वेब पर फिल्म में बनाने का काम करते थे डार्क वेब पर लोगों की डिमांड थी कि बेकसर लोगों को मार काट कर उनको टॉर्चर करके उनके फिल्म बनाई जाए Like, Views और पेशों के चकर में फेबरी जोर ड्रैवर बनकर लोगों को फसाता और उस अंचान जगह पर लाकर उनको मार काटकर डार्क वेब पर उनके फिल्म में बनाता मूवी के एंड में बीच पर लोगों ने शेयर और सब्सक्राइब जरू करें क्योंकि मैं बहुत साइंटरस्टिंग वीडियो जिल्दी आपके लिए लेकर आता हूँ